हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है चैनल MISSION MARKETING में और मैं आपका होस्ट naresh. आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं cockroach के बारे में। वैसे तो आपने बहुत बार सुना होगा, बहुत बार लोगों को कहते सुना होगा कि मैं आपका मुँह बंद कर दूंगा। वो करे ना करे, लेकिन cockroach में वो क्षमता होती है कि वो कर सकता है। cockroach जो है उसका एक मेडिसिनल यूज़ भी है और इससे जो है ह्यूमन को बहुत नुकसान भी है। जहां बात आती है मेडिसिनल यूज़ की, तो इसकी खेती करते हैं चाइना के लोग और बड़ी मात्रा में जो है cockroch को पाल करके और उसको ग्रो करके फिर उसकी जो है मेडिसिन तैयार की जाती है जो मूत्रबंध तोड़ने के काम आती है। ये एक विशेष दवा के रूप में इसका प्रयोग होता है। लेकिन ये जो है, अगर फूड की बात करें तो फूड में कंटामिनेशन सबसे ज़्यादा यही फैलाता है। और आपके जो kitchen है, kitchen में जो contamination होता है उसमें जितना ये खाता नहीं है उसका तकरीबन 35 से 40 गुना ये contamination फैलाता है। बहुत सारी ऐसी डिजीज़ हैं जो cockroach के द्वारा कैरी होकर के एक माध्यम से दूसरे माध्यम तक पहुंचती हैं। यानी कि आपके फूड पे जितना असर चूहे का था उससे कहीं ज़्यादा cockroach का प्रभाव होता है। और ये cockroach जो है वो हर घर की समस्या है। आज हम इस वीडियो में इस समस्या का समूलतः निवारण करने वाले हैं, आपको बताने वाले हैं कि आप जो है घर से cockroach को कैसे भगा सकते हैं और वो भी बहुत ही कम कीमत में, तकरीबन 2 से 3 रुपए के खर्चे में ही आपका काम होने वाला है। मैक्सिमम 5 रुपये मान लीजिए। और सारी चीज़ें लगभग आपको आपके kitchen में मिल जाएंगी, आपको बाहर से भी कुछ सोर्स करना नहीं है। फार्मूला बहुत ही ज़बरदस्त है और ये फार्मूला जानने के लिए आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। मैं आपको आज cockroach से बिल्कुल 100% निजात दिला के मानने वाला हूँ। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल कर लें ताकि इस तरीके की और भी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। और अब शुरू करते हैं आज का नया एक्सपेरिमेंट और आपको बताते हैं कि cockroach को किस तरीके से हम लोग जो है वो निजात पा सकते हैं और कैसे ये हम तक जो है वो नुकसानदेह हो रहता है, हमें नुकसान पहुंचाता है। आप जितने भी pestcontrol operators हैं उनसे मेरी सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि या तो आप मेरे चैनल को छोड़ दीजिए अगर चीज़ें अच्छी नहीं लगती हैं, और यदि वास्तव में आपको रिजल्ट्स आ रहे हैं और जो मैं बता रहा हूं उनसे आपको कोई फ़ायदा हो रहा है तो एटलीस्ट वीडियो को पूरा ज़रूर देखें।
यदि आप पूरा वीडियो देखते हैं तभी जा कर के आप जो हैं वो बहुत सारी चीज़ें जो हैं जान पाएंगे। अभी मेरे पास जो आप लोगों के फ़ोन्स कॉल आते हैं, 80% कॉल्स इसी बात के लिए आते हैं कि सर ये बता दीजिए, वो बता दीजिए, जबकि वो चीज़ें मैं ऑलरेडी वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो आप उन वीडियो का आनंद उठाइए और उसको समय निकाल करके पूरा देखिए, वहाँ से आपको काम हो जाएगा। फिर उसके बाद जो है मैसेज आते हैं कि सर व्हाट्सअप नंबर दे दीजिए, फ़ोन नंबर दे दीजिए। भाई साहब, जब तक आप जो हैं अपना समय नहीं दे पाएंगे तो आपको जो है कुछ भी दे दिया जाए उससे कुछ होने जाने वाला नहीं है। लाइसेंस बनाने के लिए डिपार्टमेंट बने हुए हैं, वहाँ आपको जाना ही होगा। एड्रेस वहाँ के आपको नेट पे मिल जाएंगे। ट्रेनिंग आपको सरकारी संस्थान से करनी होगी। मेरी ट्रेनिंग के सर्टिफिकेट से आपका लाइसेंस नहीं बनने वाला है। मेरी ट्रेनिंग से आप सिर्फ काम कर सकते हैं, आप काम को बेहतर बना सकते हैं, आप मार्केटिंग अच्छी कर सकते हैं, अपने स्किल को डेवलप कर सकते हैं। मैंने जो आपको लाइसेंस की प्रक्रिया के लिए वीडियो बना करके दिए है, यदि आप वो डॉक्यूमेंट उस प्रक्रिया के हिसाब से लगा करके दे देते हैं तो फटाफट लाइसेंस बनने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। लेकिन अब आप सोचो कि वो डॉक्यूमेंट भी मैं ही अरेंज आपको करके दूं तो वैसा पॉसिबल नहीं है, थोड़ी बहुत मेहनत आपको भी करनी होगी। खैर ठीक है, बात लंबी होती जा रही है, हमें मेन जो है चलना है लेबोरेटरी और वहाँ आपको दिखाना है कि किस तरीके से आप cockroach के लिए मिश्रण तैयार करने वाले हैं। चलिए हम आपको लिए चलते हैं। लीजिए साहब, आपका स्वागत है फिर से लेबोरेटरी में। और लेबोरेटरी में जो है आपको ये तीन तरीके के बाउल हमारे पास दिख रहे हैं। ये एक बाउल है जिसमें प्लास्टर ऑफ पेरिस लिया गया है, इसकी जगह आप कुछ और भी फिलर ले सकते हैं। ये सिर्फ फिलर के रूप में लिया गया है, इसका जो है केमिकली कोई यूज़ नहीं है। ये खाली बाउल है जिसमें हम मिश्रण तैयार करने वाले हैं और ये वो केमिकल है जिससे आपका मिश्रण तैयार होने वाला है। ये बेसिकली जो है मेन इंग्रेडिएंट है जो cockroch से निजात दिलाने वाला है। और ये केमिकल आपको मिलेगा आपके नियर बाई केमिस्ट की शॉप से। इसका नाम भी मैं आपको दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, साथ में वीडियो में भी आपको मिलेगा। और सबसे पहले हमें क्या करना है कि एक चम्मच chemicals ले लेना है। ये हमने ले लिया, तकरीबन तीस स्पून है। जितना हमने इसको लिया है उतने ही प्रोपोर्शन में आप जो है फिलर को भी ले लेंगे। फिलर हमने इसलिए इसमें लिया है ताकि जब आप इस डस्ट को डस्टिंग करेंगे तो करने में आसानी रहे, क्योंकि chemicals यदि आप डायरेक्ट पूरा ही डस्टिंग करेंगे तो आपकी कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा आएगी। तो इसलिए जो है आपका जो है टू थर्ड का रेशियो रहेगा, यानी कि दो चम्मच यदि आप फिलर लेते हैं तो एक चम्मच आपको chemicals लेना होगा। अब हमने दो चम्मच इसमें जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस ले लिया है, उसका डस्ट है प्लास्टर ऑफ पेरिस का बहुत महीन डस्ट है। इसकी जगह आप जो है वो मैदा का यूज भी कर सकते हैं, आटे का यूज भी कर सकते हैं, और कोई इस तरीके का जो है महीन फिलर आपके पास है तो उसका आप यूज़ कर सकते हैं। अब बात आती है कि ये कौन सा chemicals हमने मिलाया है, आपको कैसे मिलेगा। तो आपको केमिस्ट की दुकान पे जाकर के बोरिक पाउडर मांगना है। बोरिक एसिड के नाम से ये पाउडर आती है और आपको आसानी से जो है किसी भी मेडिकल शॉप पे ये मिल जाती है। तो वहाँ से आप इसको परचेज कर लेंगे। एक बाउल में जो है एक चम्मच बोरिक एसिड आप ले लेंगे जो पाउडर के रूप में आती है, और दो चम्मच आप फिलर ले लेंगे और इस तरीके से इसको आपस में आप मिश्रण को मिक्स कर लेंगे। अब ये जो है मिश्रण जो डस्ट आपकी है वो तैयार तो हो गई है, लेकिन cockroach जो है इसको खाए या इस तक पहुँचे इस बात की कोई गारंटी नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए मेरे पास ये काफ़ी पाउच हैं जो एक एक रुपए की कैपेसिटी के हैं। ये आप देख सकते हैं, इसमें यहाँ एक रुपीस लिखी हुई है, ब्रू इंस्टेंट कॉफ़ी है ये। तो आप जो है इसमें एक रुपये वाला एक पाउच कॉफ़ी का ऐड कर दीजिए। इस तरीके से आपको इसमें जो है कॉफ़ी पाउडर ऐड करना है। ये आपने इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड कर दिया है और धीरे-धीरे इसको जो है आपने मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद ये डस्ट जो है आपकी रेडी हो चुकी है और इसको आपको जो है जहाँ जहाँ आपको kitchen है, kitchen की स्लैब है, उसके नीचे का एरिया है, बेसिन के नीचे का एरिया है, वहाँ पे आपको इसकी डस्टिंग करनी है। और जो फ्रिज है या फिर जहाँ नमी ज़्यादा रहती है, वहाँ आप थोड़ा सा इसमें पानी मिला करके इसका पेस्ट बना करके भी लगा सकते हैं। पेस्ट जो आप बनाते हैं, जिसकी आप जेल की बात यदि हम करें, बहुत सारे लोगों के मैसेज आते हैं कि भाई सर आप जो है वो जेल बनाना सिखा दीजिए। जेल में जो है एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है और बहुत बड़ा लंबा चौड़ा खर्चा और मशीनरी और लाइसेंसिंग की प्रक्रिया आपको करनी पड़ेगी, इसलिए वो हम अभी आपको नहीं बता रहे हैं। हम सिर्फ आपको बता रहे हैं कि जब आपने छोटे लेवल पे अपना काम शुरू किया है तो आप cockroach को कैसे भगा सकते हैं, उसके लिए नुस्खा जो है सफिशिएंट है और जाना माना नुस्खा है। ऐसा नहीं है कि ये काम नहीं करेगा। आप इसको प्रयोग करके देखो, ये हंड्रेड परसेंट काम करता है और हमने इसको बहुत जगह यूज़ किया है। कॉफ़ी पाउडर जो हमने इसमें मिलाया है, उसको मिलाने के पीछे रीज़न ये है कि जो कॉफ़ी की स्मेल होती है वो cockroach को अट्रैक्ट करती है अपनी तरफ, और अट्रैक्ट करेगी तभी वो यहाँ तक पहुँचेगा। यहाँ पहुँचेगा वो फिर जो है इसमें जो है स्मेल के कारण अपना भोजन तलाशने की कोशिश करेगा। अब यदि वो भोजन तलाशने की कोशिश करेगा तो उसके शरीर पे उसके जो एंटीना वगैरह हैं वहाँ कहीं ना कहीं जो है ये डस्ट उसको चिपक जाती है, और डस्ट चिपक जाएगी तो जो बोरिक एसिड उसमें दिया गया है उससे उसको जो है नुकसान होता है, जिसकी वजह से वो वहाँ से भाग जाता है। और वो बाकी जो उसकी फैमिली के मेंबर्स होते हैं उनको भी बताता है कि वहाँ इश्यूज़ हैं, और आपको दो से तीन दिन में ऐसे रिजल्ट्स आते हैं कि आपके kitchen में एक भी cockroach आपको नज़र नहीं आती है। तो इसी को यदि आप थोड़ा सा गीला करके इसका पेस्ट तैयार कर लेते हैं पानी के साथ में मिला करके, तो टेम्परेरी तौर पे आपकी वो जो जेल का काम होता है, जेल की जगह आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन होता क्या है कि ये जब आटे के या प्लास्टर ऑफ पेरिस के साथ आप मिलाते हैं तो ये जल्दी सूख जाता है। जब ये सूख जाता है तो फिर सूखने के बाद ये काम नहीं करेगा, इसको आपको बार-बार गीला करना पड़ेगा। इसलिए आप जो है वो कोशिश करें कि जहाँ नमी वाले एरियाज़ हैं वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल जो है वो पेस्ट के रूप में कर सकते हैं, बाकी जगह जो है आप इसको डस्ट के रूप में इस्तेमाल करें। ये फार्मूला सबसे ज़्यादा जो पानी के जहाज़ होते हैं और उनमें जब ट्रीटमेंट किए जाते हैं तो वहाँ cockroach को भगाने के लिए ये सबसे बेहतरीन और कारगर तरीका होता है। कॉफ़ी पाउच के साथ में बोरिक एसिड का मिश्रण तैयार करके आप जो है इसको भगा सकते हैं। तो आपने देखा एक रुपये का जो है वो कॉफ़ी पाउच आपका लगा और एक रुपये से भी कम कीमत का आपका जो है इसमें बोरिक एसिड पाउडर लगा और साथ में जो है उसी उसी रेशियो में आपका जो है फिलर भी लगा। तो मुश्किल से दो से ढाई रुपये में आपका ये सारा प्रोग्राम तैयार हो गया है और आपके kitchen में ये जो है वो काम पूरी तरीके से करने वाला है। आपका kitchen चाहे मॉडुलर हो, चाहे आपका kitchen साधारण हो, आप घर में हो, चाहे रेस्टोरेंट में हो, चाहे होटल्स में हो, स्टार थ्री स्टार हो, चाहे फाइव स्टार हो, फार्मूला यही रहेगा और काम करता रहेगा। यदि आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो जाहिर सी बात है आपका इंटरेस्ट जागा हुआ है और वीडियो आपको पसंद आ रहा है। इसी बात पे एक लाइक शेयर कर दीजिए और इसी को आगे जो है फॉरवर्ड कर दीजिए। अब हम बात करते हैं कि फार्मूला आपका तैयार हो गया है और इस फार्मूले से आपका cockroch चला जाएगा। आपको अब अपने एरियाज़ में सिर्फ ये करना है कि मार्केटिंग करके आपको cockroch की एएमसीज बुक करनी है और ये सर्विस आप हर दो महीने में एक बार एटलीस्ट देते रहें तो आपकी एएमसी चलती रहेगी, बनी रहेगी और वहाँ आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत, समस्या नहीं आएगी। आपका व्यापार दौड़ता रहेगा और हम तो चाहते ही यही हैं कि आप दौड़ें, हम दौड़ें और साथ में दुनिया दौड़े। इसीलिए वीडियो आपकी बनती रहे, आती रहे, समय पे मिलती रहे। पर एक चीज़ है दोस्तों, आप वीडियो पूरा नहीं देख रहे हैं, इस चीज़ का दुख है मुझे। और वॉच टाइम यदि आपका पूरा मुझे मिलता है, बहुत जल्द हमारा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा और जैसे ही चैनल मोनेटाइज होगा तो जो आपकी फ़ोन नंबर वाली समस्या है वो ऐसे ही समाप्त हो जाएगी, क्योंकि फिर हम लाइव स्ट्रीमिंग कर पाएंगे यूट्यूब के माध्यम से और हम अपने दर्शकों को किसी एक दिन का समय दे करके उस निर्धारित समय पे लाइव आपसे जो है वो जुड़ करके बातचीत कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल जो है वो लाइव इसलिए नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि हमारा चैनल अभी तक मोनेटाइज नहीं हुआ है और हमें उसमें कुछ वॉच टाइम की ज़रूरत है। तो आपसे रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग हैं हमारे विशेषकर pestcontrol वाले, वो जितनी pestcontrol की वीडियोस हैं उनको एक बार एटलीस्ट पूरा आप देख लीजिए। एक वीक के अंदर ही आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा और उसके रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। इसी के साथ आपका धन्यवाद। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में। Thanks.